अलो मैं डियर फ्रेंड्स वेलकम बेक टो यम यम टमी फूड रसीपी आज फिर से एक इंट्रेस्टिंग रसीपी के साथ फिर वापस आया हूं आज का रसीपी है ब्लैक चना करी इस रसीपी चपाती डोसा नहीं तो रैस के साथ भी बहुत ही अच्छा लगेगा चलिए इस को शुरू करेंगे पहले में यहां पे दो कप ब्लैक चना को रात बर भिगो के नेक्स डे में अच्छी तरह से वाश करके एक पोटेटो कट करके उसके साथ अच्छी तरह से बॉइल करके लिया हूं अब इसका मसाला तयार कर रहा हूं कड़ाय में दो टीस्पून नारेल क त्यूल आड़ किया हूं उसके बाद एक इंच सिनमन, दो हर्यलाची, चार से पांच लवंग, एक टीस्पून सॉंप और एक टीस्पून जीरा डालके अच्छी तरह से फ्राई करके ले रहा हूं उसके बाद स्लाइज करके हुआ एक चोटा ओनियन को एड़ किया हूं ओन तक हमें इसे fry करना है, उसके बाद मैं add कर रहा हूँ, एक कप freshly grated coconut, पोकनट को भी एक देट से दो मिनिट तक अच्छे तरह से fry करना है, उसके बाद हमें add करना है dry masala, ड्राई मसाला में पहले एड़ कर रहा हूँ एक टीस्पून लाल मिर्ज पॉडर और आधा टीस्पून हल्दी पॉडर एड़ करके एक बार अच्छी तरह से मिक्स करके ले रहा हूँ यहाँ पे आप लाल मिर्ज पॉडर आपके स्वाध अनुसार कम जादा कर सकते हैं तीस से चालिस सेकेंड तक फ्राई करने के बाद मैं आप एड़ कर रहा हूँ एक टीस्पून धन्या पॉडर और दस से पंद्रा कड़ी पत्दा इसे भी हमें अच्छी तरह से फ्राई करके लेना है फ्राई करते वक्त प्लेम को लोग पे रखिये नहीं तो मसाला जलने का चांसस रखे हैं फ्राई किया हुआ मसाला को अभी मिक्सी जार में ट्रांसबर कर रहा हूँ जरुरत के इसाब से पानी आड़ करके एक स्मूध पेस्ट तयार करके लेना है अगला स्टेप में चिकपी या ब्लैक चना का कड़ी बनाने के लिए तड़का तयार कर रहा हूँ पहले में कड़ाई में दो चम्मच नारियल तेल अड़ किया हूँ तेल घरम होते ही एक चम्मच मस्टर्ट, एक सुका लाल मिर्च और तोड़ी सी कड़ी पत्ता को आड़ करके फ्राई कर रहा हूँ उसके बाद आड़ करना है स्लाइस किया हूँ ओनियन और बारिक से चॉप किया हूँ टमेटो टमेटो और ओनियन अच्छे तरह से सॉफ्ट होने तक हमें इसे फ्राई करना है उसके बाद आड़ कर रहा हूँ स्लिट किया हूँ दो हरे मिर्च इसके बाद मैं यहाँ पर आड़ कर रहा हूँ ग्रैंड करके रखा हुआ मसाला मिक्सी जार में बचा हुआ मसाला को भी एक आदा गलस पाने से कलीन करके आड़ कर रहा हूँ करी का consistency जैसे चाहिए उसके साब से पानी आड़ कीजिए उसके बाद आड़ कर रहा हूँ स्वाद अनुसार नमक और एक चम्मच गूर से एक बार अच्छी तरह से mix करके lid को close करके एक उबाला लाने तक हमें इसे boil करना है करी अच्छी तरह से उबाला रहे अब आड़ कर रहा हूँ boil करके रखा हुआ चिक पी या ब्लैक चना और पटेटो इस रसीपी में आप चाहिए तो पटेटो को skip करके उनली ब्लैक चना से भी ये करी बना सकते है ब्लैक चना के साथ पटेटो का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा लगता है आप एक पर जरूर ट्राइ कीजिए इसे एक बार अच्छी तरह से mix करके lid close करके आमें एक उबाला लाने तक अच्छी तरह से boil करना है फ्रेंड्स आप वीडियो में देखरें बहुती बढ़िया टेस्टी ब्लैक चना या चिकपी का करी बनके तयार है इसे आप चपाती, दोसा नहीं तो राइस के साथ सरू कर सकते है केरला का बहुती फेमस कडला करी को फुट्टू नहीं तो अप्पम के साथ सरू करते है एर रेसीपी को आप जरूर एक बार ट्राइ कीचिए वीडियो पसंद आगए तो लाइक कीचिए, शेर कीचिए और चानल को सब्सक्राइब करना मत बूलिए इसी तरा आवर एक इंट्रेस्टिंग रेसीपी के साथ फिर्वा पसाओंगा अंटिल देन बाई प्राम विश्वास